वीडियो हाउ टू क्लीन बाथरूम टाइल्स एंड टैप्स की सक्सेस के बाद आज मैं आपके लेके आई हूँ हाउ टू क्लीन मार्बल फ्लोर रेगलर क्लीनिंग के बाद जूद मार्बल पे कुछ ऐसे स्टेंज हो जाते हैं जिने निकालना कई बार काफी मुश्किल हो जाता है इस वीडियो की रिक्वेस्ट भी थी और मुझे भी अपने मार्बल से कुछ स्टेंज को निकालना था क्यूंकि हाल ही में हमने कुछ वुडन वर्क करवाया है जिसकी वज़ा से ग्लू और अधर केमिकल के स्टेंज मुझे जगा जगा नज़र आ रहे थे और वो स्टेंज इतने स्ट्रॉंग हो गए कि लगा अब असानी से नहीं निकलेंगे तो इसी लिए मैंने इन क्लीनर को लेके कुछ रिसर्च की और आज इस वीडियो में आप ही के सामने मैं इन स्टेंज को क्लीन करके भी दिखाऊंगी वीडियो शुरू करने से पहले दो को चीजें क्लीर करना चाहूंगी फर्स तिंग ये कोई स्पॉंसर वीडियो नहीं है क्योंकि मैं स्पेशली किसी प्रोड़क्ट को प्रमोट नहीं कर रही हूं आप बाय करना चाहें देन फाइन अगर आपके पास कोई और इनसे भी अच्छा क्लीनर है तो प्लीज कॉमें सेक्शन में बताएं ताकि दूसरों को भी हल्प मिल सकें सेकिंड फिंग बहुत हार्ड स्टेंज और काफी जादा प्लेस को क्लीन करने में बेकिंग सोडा बेस्ट डियावाई क्लीनर उतने एफेक्टिव नहीं होते और अपने फ्लोर को क्लीन करने के लिए अगर कभी- सबसे पहले में आपको दिखा रही हूँ आर क्लीन मार्बल क्लीनर इसके डिस्क्रिप्शन के कॉर्डिंगली ये एक नौन एसेडिक लिकुड कंसेंट्रेट है जो ग्रीस, ग्राइम, सॉल और डर्ट वगरा को इजीली क्लीन कर देता है और इसे मार्बल को कोई नुकसान 500 ml की बॉटल की कॉस्ट 155 रुपीज है, ऑनलाइन अविलेबल है, बट टू बॉटल आपको एक साथ मिलेंगी, तो डिलीवरी चार्जिस वगरा मिला के ये दोनों मॉटल मुझे 400 में मिली है, अगर आप बाई करना चाहें तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है नेक्स्ट क्लीनर है, मार्बल मास्टर, मार्बल स्टेन रिमोवर, जो आपको ऑनलाइन अविलेबल नहीं है, मैंने इसे लोकल हार्डवेर की शॉप से ही बाई किया है, जिसकी कॉस्ट है 165 रुपीज, ये कोई दास एंटरप्राइस कंपनी का प्रड़क्ट है, जो आपक कंपनी का एक प्रड़क्ट है, कॉस्ट है 250 रुपीज, इनका कहना है कि आपका मार्बल हमेशा शाइन करता रहेगा, अगर आप डेली पानी में मिला के, इससे मॉपिंग करते हैं, डेली तो नहीं, बट आल्टरनेट डेस पे इसका यूज कर रही हूँ, तो चलिए अब द देखते हैं, जो दावा ये परड़क्ट कर रहे हैं, वो कितना सही है, इन दोनों स्टेन रिमॉवर्स को हम स्प्रे बॉटल में फिल करेंगे, ब्लू पॉटल में फिल किया है मार्बल मास्टर, और ग्रीन पॉटल में फिल कर रही हूँ, आर क्लीन मार्बल क्लीनर, ये स्टेन टीवी एरिया के पास पिछले चार साल से है, क्योंकि यहां पे जो सेटिंग पहले थी, उसे निकलवा के कुछ चेंजिस करवाए गये थे, और पहले की सेटिंग से ग्लू की निशान और उस पे डस्ट की वज़ा से, ये स्टेन कभी पूरा साफ ही नहीं हुआ, सोप से रब करने पे थोड़ा लाइट हो जाता है, और थोड़े दिनों के बाद दुबारा ऐसा ही हो जाता है, तो इस टेन पे चौक से मैं निशान लगा रही हूँ, क्योंकि दोनों क्लीनर से हम इसको साफ करके देखेंगे, एक वेट क्लोथ से पहले मैं इसको थोड़ा स से स्क्रब करेंगे, देन क्लीन विद वेट क्लोथ, दो तिन बार इसे साफ पानी से अच्छे से साफ कर लें, ताकि क्लीनर का कोई पार्ट फ्लोर पे रहना जाए, जो स्टेन आप देख रहे हैं, यह कोई स्टेन नहीं है, यह वाइट सीमंट है, जब हम टर्माइट्स की म दोल करवाने ही पड़ते हैं, और उसके बाद वाइट सीमर से उसको फिल कर देते हैं, और देखे यह अब पूरी तरह से साफ हो चुका है, you can see the difference, सेम ऐसे ही दूसरी तरफ का स्टेन भी हम क्लीन कर लेंगे, कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों ही क्लीनर्स में स्टेन को बिलकुल रिमूव कर दिया है, यह बाकी के निशान हाल ही में करवाए गए, वुडन वॉक से मिरे हैं, चलिए इने भी क्लीन कर लेंगे, तरहें. मैं आलग-अलग stains पे दोनों ही cleaners का use कर रही हूँ and results are really good कर दो मैं आलग-ः। मैं आफ रही चरब तो ये तो थे marble stain removers लेकिन alternate days पे marble tutor के साथ मॉपिंग करने से काफी dirt clean हो जाती है but this product is optional जरूरत के बिना कुछ भी बाय ना करें I wanted to help those people जो marble stain से परिशान है so ये review मैंने आपको दे दिया है video helpful लगे तो please like करें और share करें अपने friends and family के साथ subscribe करें मेरे channel को bell icon के साथ to get notification of new videos it's totally free तो मिलती हूँ आपसे new video में new topic के साथ till then bye take care and stay healthy आपसे आपसे दिए और चापसे दिए आपसे दिए